नमस्कार दोस्तों, मैं आप लोगों को एक ऐसी जड़ी बूटी के बारे में बताऊंगा जिसकी सहायता से आप लोग धरती के अंदर गड़ा खजाना आसानी से देख सकते हैं और पता लगा सकते हैं। तो दोस्तों चलिए मैं आपको बताता हूं उस दिव्य चमत्कारी औषधि के बारे में जिसके माध्यम से आप लोग धरती के अंदर गड़ा खजाना आसानी से प्राप्त कर सकते हैं। तो दोस्तों अगर आप लोग चाहते हैं कि आप लोग भी सोने की प्राप्ति कर सकें, आप लोग भी धरती के अंदर दबे खजाने को प्राप्त कर सकें, तो दोस्तों इस वीडियो को पूरा आखिरी तक देखिएगा, तभी आपके समझ में आएगा, अन्यथा कुछ समझ में नहीं आएगा। जैसा कि आप सभी को पता है, मैं अपने चैनल के माध्यम से आप लोगों के लिए सोना तथा चांदी बनाने के प्राचीन प्रयोग लाता रहता हूं। साथ ही साथ मैं आप लोगों को तांत्रिक औषधियां एवं कई आयुर्वेदिक जड़ी बूटियां, तांत्रिक साधनाएं एवं कई प्रकार की रहस्यमयी चमत्कारी जानकारी देता रहता हूं। लेकिन दोस्तों कई दिनों से मैं अपने चैनल पे जानकारी नहीं दे पाया, वीडियो बना करके अपलोड नहीं कर पाया, उसके लिए मैं आप सभी से क्षमा मांगता हूं। दोस्तों ये इसलिए हो गया था क्योंकि दोस्तों किसी काम की वजह से मैं समय पर अपने चैनल पर वीडियो नहीं अपलोड कर पाया, इस कारण दोस्तों आपको समय पर वीडियो नहीं प्राप्त हो पाई मेरी। तो दोस्तों चलिए ज्यादा देर ना करते हुए मैं आपको बताता हूं दिव्य चमत्कारी औषधि के बारे में जिसके माध्यम से आप लोग आप लोग धरती के अंदर गड़ा खजाना आसानी से देख सकते हैं। तो दोस्तों आज मैं आपको सोना बनाने का प्रयोग नहीं बताऊंगा औषधि के माध्यम से, बल्कि औषधि के माध्यम से आपको धरती के अंदर गड़ा खजाना निकालने का, प्राप्त करने का जानकारी दूंगा। तो दोस्तों चलिए हम शुरू करते हैं। लेकिन अगर आप लोगों ने इससे पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और घंटी को भी सही प्रकार से दबा लीजिए, क्योंकि मैं अपने चैनल के माध्यम से इसी तरह की रहस्यमय जानकारी लाता रहता हूं जो आपके ज्ञान में वृद्धि करता है। और वीडियो को भी लाइक कर लीजिए। तो दोस्तों चलिए हम शुरू करते हैं। लेकिन दोस्तों आप सभी से अनुरोध है, अगर आप लोग इस रहस्यमयी जड़ी बूटी के बारे में संपूर्ण जानकारी चाहते हैं तो इस वीडियो को पूरा आखिरी तक देखिएगा, तभी आपके समझ में आएगा, अन्यथा कुछ समझ में नहीं आएगा। और दोस्तों मैं आशा करता हूँ कि आप लोग जो है मेरी वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करेंगे, ज़्यादा से ज़्यादा मेरी वीडियो को लाइक करेंगे और चैनल को सब्सक्राइब करेंगे और घंटी को भी सही प्रकार से दबाएंगे और इस जानकारी को दूसरे के साथ भी शेयर करेंगे। तो दोस्तों चलिए हम आपको बताते हैं। मित्रों आप लोगों ने गुंजा के बारे में जरूर सुना होगा। जी हाँ, गुंजा एक दिव्य चमत्कारी औषधि होती है। और दोस्तों यह औषधि इतनी चमत्कारी होती है कि मैं आपसे क्या बताऊं। जी हाँ दोस्तों, इसके जो पौधे होते हैं अपने आप में बहुत ही दिव्य होते हैं। मैं दोस्तों आपको सफेद गुंजा के बारे में बता रहा हूं। ये नाम तो आपने सुना ही होगा।
इसे घुंघची या रत्ती भी कहते हैं। किसको? सफेद गुंजा को घुंघची या रत्ती भी कहते हैं। यह तीन प्रकार की होती है। इसके पौधे पर सेम की तरह की फली आती है, जिसमें पांच से सात दाने निकलते हैं। यह भारत के राजस्थान में अधिक पाया जाता है। वैसे तो भारत में हर जगह पाया जाता है, लेकिन यह खास करके भारत के राजस्थान में बहुत ज्यादा पाया जाता है। मित्रों, इस सफेद गुंजा की सहायता से कई लोगों ने प्राचीन खजाना आसानी से ढूंढ निकाला है और उसे खोद के प्राप्त किया है, जिससे उनकी आर्थिक स्थिति दूर हुई है। तो दोस्तों, आप लोग भी जो है खजाने को आसानी से प्राप्त कर सकते हैं इस चमत्कारी औषधि के माध्यम से और मालामाल बन सकते हैं। दोस्तों, जैसा कि मैंने बताया, जो गुंजा होती है वो तीन प्रकार की होती है, लाल गुंजा, सफेद गुंजा और काली गुंजा। यहाँ पर हम आपको जो है सफेद गुंजा के दो प्रयोग बताने जा रहे हैं। जी हाँ दोस्तों, और दोस्तों पहला जो है वो आपके शरीर को शक्ति प्रदान करेगा और जो दूसरा प्रयोग है उस प्रयोग से आप आसानी से धरती के अंदर गड़ा खजाना निकाल सकते हैं। आपको लगता है कहीं आपको अंदेशा है कि यहाँ पर खजाना है प्राचीन काल का छुपा हुआ, तो दोस्तों आप लोग इस प्रयोग को आसानी से करके उस खजाने को प्राप्त करके मालामाल हो सकते हैं। तो दोस्तों हम यहाँ पहला प्रयोग बताएंगे, शरीर को वज्र जैसा कठोर बनाना। जी हाँ दोस्तों, पहला प्रयोग बता रहा हूँ, ध्यान से सुनिएगा। शरीर को वज्र जैसा कठोर बनाना। जी हाँ दोस्तों, श्वेत यानी सफेद गुंजा की जड़ को उत्तरा भाद्रपद नक्षत्र में धूप दीप से पूजन करके अपने साथ ले आए। दोस्तों इसमें नक्षत्र का विशेष ध्यान रखें। जी हाँ, नक्षत्र में औषधियों के जो गुण धर्म है वो बढ़ते उतरते रहते हैं। तो दोस्तों इसलिए सफेद गुंजा की जड़ को उत्तरा भाद्रपद नक्षत्र में धूप दीप से पूजन करके अपने साथ ले आए। ठीक है, वो भी सुबह के समय सूरज निकलने से पहले पहले या फिर शाम को, ठीक है, जब सूरज डूब जाए। उसके बाद उत्तर दिशा में मुख करके उसका रस निकाल लें। किसका? जो सफेद गुंजा को जो आपने प्राप्त करा है, ठीक है। और इसके बाद दोस्तों इस रस की अपने शरीर पर मालिश करें तो सात मास में शरीर, जी हाँ दोस्तों, सात मास यानी कि दोस्तों सात महीना, तो दोस्तों सात मास में शरीर वज्र जैसा कठोर हो जाता है। जी हाँ दोस्तों, जो कि लोहे से भी ज्यादा मजबूत माना जाता है और आपके शरीर को कोई भी चोट देगा तो आपको चोट नहीं लगेगी। और अग्नि में अगर आप इसके रस को लगा करके अग्नि में प्रवेश करेंगे तो दोस्तों आपको अग्नि जला नहीं पाएगी, आप अग्नि से बचे रहेंगे। दोस्तों यह प्रयोग करते समय निम्न मंत्र का उच्चारण करना चाहिए ताकि जो औषधि का जो रस है, जो ये औषधि है, यह सिद्ध हो सके। मंत्र है ओम वज्र किरणे अघ्रतम कुरु स्वाहा, ओम नमो महामाये वरही रक्ष स्वाहा। यह मंत्र है। पहले मंत्र याद कर लें, उसके बाद प्रयोग करते समय बिना देखे उच्चारण करें। जी हाँ दोस्तों, सबसे पहले आपको मंत्र का स्मरण करना पड़ेगा अच्छे से, ठीक है।
अब मैं आपको अगला प्रयोग बता रहा हूँ, भूमि में छिपे हुए सोने का पता लगाना। जी हाँ दोस्तों, अब मैं आपको बता रहा हूँ धरती के अंदर गड़ा कहीं खजाना है। जैसे कि आपको लगता है कि कहीं किसी पीपल के या बरगद के पेड़ के आसपास खजाने का अंदेशा है, या आपके घर में, या फिर पुराने खंडर में, या फिर राजाओं के जो पुराने महल होते हैं वहां पर आपको लगता है कि यहाँ खजाना है, तो दोस्तों आप इस चमत्कारी औषधि से आसानी से पता लगा सकते हैं। दोस्तों यह औषधि जो आपको साधारण औषधि लगती है, ये कोई साधारण औषधि नहीं है। अपने आप में दोस्तों अपने आप में ये ये दिव्य और चमत्कारी एक ऐसा औषधि है जिसके बारे में आप सोच नहीं सकते हैं। इसमें भी दोस्तों एक आत्मा होती है, तभी यह पौधा जो है बढ़ता है। दोस्तों आप जो है सफेद गुंजा को आसानी से प्रयोग करके धरती के अंदर गड़ा खजाना निकाल सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, तो दोस्तों चलिए मैं आपको दूसरा प्रयोग ही बता रहा हूं। भूमि में छिपे हुए स्वर्ण का पता लगाना बहुत ही आसान है इस औषधि के माध्यम से। सबसे पहले सफेद गुंजा के मूल को यानी जड़ को, सबसे पहले सफेद गुंजा के, सफेद गुंजा यानी दोस्तों आपको तो पता ही है, मैंने बता दिया क्या होता है। सफेद गुंजा के मूल को पुष्य नक्षत्र में विधिवत उखाड़ कर महिषाक्षी नामक पौधे के साथ, जी हाँ दोस्तों ध्यान से सुनिए, सफेद गुंजा के मूल यानी सफेद गुंजा की जड़ को, ठीक है, पुष्य नक्षत्र, दोस्तों एक पुष्य नक्षत्र आता है, आप विक्रम संवत में देख लीजिएगा, एक जो हिंदू कैलेंडर होता है उसमें लिखा होता है पुष्य नक्षत्र, ठीक है, पुष्य नक्षत्र में विधिवत यानी विधि विधान से उखाड़कर महिषाक्षी नामक पौधे के रस में अच्छी तरह से पीस लें। और महिषाक्षी गूगल को कहते हैं दोस्तों। जी हाँ दोस्तों, गूगल होता है, आपने देखा होगा कि जो गूगल होता है उसकी धूपबत्ती भी आती है, तो दोस्तों आप जो है उसकी इसकी लकड़ी भी आती है, तो आप जो जहां पर हवन सामग्री मिलती है ना वहां से आप जो है इसकी लकड़ी ला सकते हैं, ठीक है। तो अगर आपको इसका पौधा नहीं मिलता आप इसकी लकड़ी का भी प्रयोग में ला सकते हैं। उसके बाद उसमें मधु मिलाकर यानी शहद मिलाकर समय काल, जी हाँ दोस्तों, यानी कि शाम के समय शिव मंदिर में जाकर के नेत्रों में लगाएं। इस प्रकार छह मास तक लगाकर नेत्रों में लगाने से व्यक्ति भूमिगत धन भंडार को देख सकता है। जी हाँ दोस्तों, जो धरती के अंदर जो अपार धन संपदा है उसको देख सकता है। जी हाँ दोस्तों, आपको यह एक चेतावनी देना चाहता हूँ, दिए गए दोनों प्रयोगों में नक्षत्र आदि का समय का विशेष ध्यान रखें, क्योंकि नक्षत्र और समय बदलने पर औषधि का जो गुण है ना दोस्तों, वो बदलता रहता है, ठीक है, इस चीज का विशेष ध्यान रखिएगा। दोस्तों यह जानकारी अपने आप में बहुत ही दिव्य और अद्भुत जानकारी थी जो आपके ज्ञान में वृद्धि करने के लिए थी। अगर आप लोग इसको नहीं करते हैं इस प्रयोग को, तो दोस्तों आपकी जानकारी के लिए है, कम से कम दोस्तों आपको पता तो रहेगा कि ऐसी ऐसी कुछ औषधियां भी होती हैं जिनके माध्यम से इस तरह की भी चीजें की जा सकती हैं। तो दोस्तों यहाँ पर आपसे एक निवेदन है, कि यदि दी गई जानकारी आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर लें और वीडियो को शेयर करें और कमेंट करें ज़्यादा से ज़्यादा और अपनी प्रतिक्रियाएं हम तक अवश्य पहुंचाएं और सभी के कमेंटों का जवाब जरूर दिया जाएगा। जो भी आप कमेंट बॉक्स में मैसेज करेंगे, संदेश देंगे, उसका उसका जवाब जरूर दिया जाएगा। अगर जवाब नहीं दिया जाएगा तो आप सभी को लाइक किया जाएगा। ठीक है दोस्तों, जो आप कमेंट करते हो बॉक्स में, आपके कमेंट को दोस्तों लाइक किया जाएगा। ठीक है, और दोस्तों यहाँ दिए गए प्रयोग शास्त्रों के, जी हाँ दोस्तों, यहाँ दिए गए प्रयोग शास्त्रों शास्त्रों से लिए गए हैं। यदि आप प्रयोग को सिद्ध नहीं कर पाते तो इसमें हमारे चैनल की कोई जिम्मेदारी नहीं होगी, इस चीज का ध्यान रखिएगा। आपने हमारी वीडियो देखी मित्रों, आपका जो है बहुत बहुत हृदय से धन्यवाद करता हूँ।